गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, चलिए आज हम कुछ सेकंड्स में समझते हैं कि Contra Entries किसे कहते हैं। इससे पहले मैंने बताया आपको कि कंपाउंड जनरल एंट्री किसे कहते हैं। अब हम जानते हैं कि Contra Entries किसे कहते हैं। Contra entries means entries which are recorded on both sides of cash book. ऐसी एंट्री जिसको आप कैश बुक की दोनों साइड पे रिकॉर्ड करते हो, मींस डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड पे रिकॉर्ड करते हो, उसी को हम contraentry बोलते हैं। These entries are made while depositing or withdrawing cash from the bank. तो ये एंट्रीज तभी बनती हैं जब हम बैंक से या तो डिपॉजिट कर रहे हैं या फिर विड्रॉ कर रहे हैं। ऐसे केस में ही contraentry बनती है। जब हम बैंक से डिपॉजिट या विड्रॉ करते हैं तो उस केस में Contra Entries बनती है और ये एंट्रीज हम कैश बुक में करते हैं। ये ऐसी एंट्रीज होती हैं जो कैश बुक में डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड में अफेक्ट करती हैं, both sides of cash book. ठीक है, दोनों साइड में कैश बुक की अफेक्ट करती हैं ये कॉन्ट्रा।